हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ देखिए इस ब्यूटीफुल design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न हमारा बहुत सुंदर, बहुत प्यारा और बहुत आसान भी है और इसे आप ladies, gents या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। Ladies के cardigan में, jacket में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में, gents के sweater में, फुल cardigan में, आप जिसमें मर्जी इसे डालिए। ये बहुत सुंदर और बहुत प्यारा देखिए ये लग रहा है बनकर। बनाने में ये बहुत ज़्यादा आसान है। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो थ्री के मल्टीपल से, ये ऐसे यहाँ पर ये तीन फंदे, तीन फंदे, तीन फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में हमारे दो फंदे होने चाहिए, दोनों तरफ एक एक फंदा एस स्टिच का, तो ये design हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा। ये सिर्फ सिक्स रो का design है हमारा, सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से इस तरह से बनकर आता है। दोनों तरफ से बिल्कुल फिनिशिंग से ये design बनता है हमारा, तो इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में इजीली यूज़ कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, ठीक है। तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से हमने इसकी स्टार्ट करनी है। फर्स्ट रो सीधी तरफ से ये पहले फंदे को हम उतार देंगे। पहले फंदे को उतारने के बाद दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। अभी इस एस स्टिच को छोड़िए, ये तीन फंदों का design है। इन्हीं तीन फंदों को हमने पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए आपने पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। लास्ट में ये दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे और एस स्टिच के फंदे को हम सीधा बना देंगे। इस तरह से करते हुए आपने पूरी रो फर्स्ट रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो है हमारी उल्टी तरफ से। इस फर्स्ट फंदे को पहले हमने उतार लेना है। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे और ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब इन्हीं तीन फंदों को अपने पूरी सिलाई में रिपीट करना है। एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, फिर से एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, लास्ट में ये दो फंदे उल्टे, ये एस स्टिच के फंदे को भी हम उल्टा बनाएंगे। ऐसे करते हुए हमने सेकंड रो बनाकर कंप्लीट कर दी है। अब थर्ड रो हमारी सीधी तरफ से इस फर्स्ट फंदे को पहले हमने उतार लेना है। फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद ये दो सीधे फंदे हैं ना, इसके अंदर ऐसे सेंटर में देखिए, ना तो फंदे में यहाँ डालनी है सिलाई, ना यहाँ डालनी है, दोनों फंदों के बीच में यहाँ पर ऐसे सिलाई को डालेंगे, यहाँ से एक लूप बना लेंगे इस तरह से। फिर सिलाई पर इस तरह से बल देंगे, इन दोनों फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए ऐसे धागा घुमाएंगे ऊपर से और दो का एक कर देंगे, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा। अब इसी design को पूरी सिलाई में रिपीट करना है। फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन दो फंदों में से हमने तीन फंदे बना लेने हैं। इस आगे वाले फंदे को छोड़ेंगे, इसे छोड़ेंगे, सेंटर में यहाँ पर ऐसे सिलाई को डालेंगे, यहाँ से एक लूप बना लेंगे इस तरह से। फिर धागा सिलाई पर घुमाएंगे, फिर इन दोनों फंदों के ऐसे पीछे सिलाई डालते हुए फिर से ऊपर से धागा घुमाते हुए इसे सीधा बना देंगे। ये दो से तीन फंदे हो गए हमारे। अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा। पूरी सिलाई में हमने इसी design को रिपीट करना है। धागा दूसरी तरफ इस फंदे को छोड़ेंगे, इसे छोड़ेंगे, यहाँ पर बीच में ऐसे सिलाई को डालेंगे और एक लूप बना लेंगे। सिलाई देखिए ऐसे धागा घुमाएंगे, इन दोनों में पीछे से सिलाई डालते हुए ऐसे सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, फिर इसी तरह से ऐसे सिलाई को डालेंगे, एक लूप बना लेंगे, धागा घुमाएंगे ऐसे सिलाई पर, इन दोनों फंदों के पीछे ऐसे सिलाई डालेंगे, ऊपर से धागा घुमाते हुए दो से तीन फंदे बना देंगे। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ ऐसे सिलाई को डालेंगे, दोनों फंदों के बीच में एक लूप बना लेंगे, सिलाई पर धागा घुमाएंगे, दोनों फंदों को पीछे से ऐसे बनाते हुए सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ इन दोनों सीधे फंदों के बीच में यहाँ पर सिलाई को डालेंगे, इसे सीधा बनाएंगे, फिर धागा सिलाई पर घुमाएंगे, इन दोनों फंदों के पीछे सिलाई डालेंगे, ऊपर से धागा घुमाते हुए फिर से सीधा बना दिया। लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक सीधा। ऐसे ही करते हुए आपने जितने भी सिलाई में फंदे हैं सेम इसी तरह से आपने बनाते जाना है। ये रो कंप्लीट करने के बाद थर्ड रो कंप्लीट होगी। अब आगे हमारी फोर्थ रो उल्टी तरफ से इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा। अब धागा अपनी तरफ करेंगे। ये तीन फंदे हमने बनाए हैं, इन तीन फंदों में से पहले दो फंदों को हमने उल्टा बना लेना है और इस एक फंदे को ऐसे ही स्किप कर लेना है बिना बुने।
फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करेंगे। ये तीन फंदे हैं ना, दो से हमने तीन फंदे बनाए हैं, इसमें से दो फंदे तो हमारे ये उल्टे, एक फंदा स्किप कर लेंगे। फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे ही स्किप कर लिया पर्ल वाइज। धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्किप कर लेंगे। फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही स्किप कर लेंगे। धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, इस एक फंदे को बिना बुने स्किप करेंगे और लास्ट का फंदा हम उल्टा बना लेंगे। ऐसे करते हुए फोर्थ रो पूरी हमने बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो फाइव हमारी सीधी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को हमने उतार देना है। उतारने के बाद इस स्किप किए हुए फंदे को फिर से हमने स्किप कर लेना है। इसी तरह से पर्ल वाइज उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब इस स्किप किए हुए फंदे को ऊपर से ऐसे उतार देंगे। एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। अब इन्हीं तीन फंदों को हमने पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। फिर से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे। धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही स्किप कर लेंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे। ठीक है, दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब इस फंदे को जो हमने उतारा था इन दोनों के ऊपर से गिरा देंगे। अब एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को ऐसे स्किप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे। अब इस फंदे को जिसे नहीं बुना था ना, ऐसे स्किप किया था, दोनों फंदों के ऊपर से गिरा देंगे। अब फिर से एक फंदा ये उल्टा, धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को ऐसे ही उतारा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे बनाए। अब इस फंदे को उठाया, ऊपर से गिरा दिया। अब ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, फिर से इस फंदे को स्किप करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब इसे उठाएंगे, ऊपर से गिरा लेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को फिर से स्किप किया, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे उल्टे बना लिए। अब इसे उठाया, ऊपर से गिरा दिया, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए आपने ये सारी पांचवी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। रो फाइव ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। रो सिक्स हमारी उल्टी तरफ से, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ये पूरी रो हमने ऐसे ही बनाकर कंप्लीट करनी है। एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे। फिर से लास्ट में ये एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे और ये एस स्टिच भी हम ऐसे ही उल्टा बना लेंगे। तो ये छठी रो हमने ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर ली है। रो सिक्स हमारी ऐसे ही कंप्लीट हो गई है। तो छह सिलाइयों में ये हमारा इतना design बनकर आया है। आगे आगे आप इसे बनाते जाइए, ये हमारा इस तरह से ब्यूटीफुल design बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आपको आज की वीडियो मेरी अच्छी लगी हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.